Friends R B official zero seven में आप लोगों का स्वागत है। I W A I recruitment two thousand twenty four का नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है। ऑर्गेनाइजेशन नेम रहने वाला है Inland Waterway Authority of India की ओर से न्यू अपडेट प्रोवाइड किया गया है टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर के लिए। आप ऑनलाइन मोड से आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। नंबर ऑफ पोस्ट आपका थर्टी सेवन पोस्ट रिलीज किया गया है। लास्ट डेट अप्लाई ऑनलाइन के लिए आपका इक्कीस नौ दो हज़ार चौबीस रहने वाला है। इससे पहले आप इस फॉर्म को अप्लाई कर दें। यहाँ पे सैलरी पोस्ट वाइज आपका वेरियस सैलरी आपका रहने वाला है। इस official website I W A I dot N I C dot in में जाकर आप सिंपली चेकआउट भी कर सकते हैं। Important date, starting date apply online के लिए आपका सोलह आठ दो हज़ार चौबीस का एक्टिव लिंक हो चुका है। लास्ट डेट रहने वाला है इक्कीस नौ दो हज़ार चौबीस से पहले आप इस फॉर्म को अप्लाई कर दें। एज लिमिट आपका इक्कीस नौ दो हज़ार चौबीस से आपका एज काउंट किया जाएगा। यहाँ पे आपका वेरियस पोस्ट रिलीज किया गया है। फर्स्ट में आप देख सकते हैं आपका असिस्टेंट डायरेक्टर के लिए, आपका इंजीनियर के लिए आपका रिक्रूटमेंट रिलीज किया गया है। यहाँ पे आपका मिनिमम एज आपका 18 और मैक्सिमम एज आपका 35 आपका रहने वाला है। इसी प्रकार से आपका हाइड्रोलिक असिस्टेंट हाइड्रोलिक सर्वेयर के लिए आपका रिक्रूटमेंट रिलीज किया गया है। यहाँ पे इंजन ड्राइवर के लिए आपका थर्टीन ईयर मैक्सिमम और यहाँ पे अकाउंट जूनियर अकाउंट ऑफिसर के लिए, फिर यहाँ पे आपका कंट्रोल ऑपरेटर के लिए, स्टोर कीपर के लिए, मास्टर टू क्लास के लिए, आपका स्टाफ ड्राइवर के लिए आपका यहाँ रहने वाला है एम टी एस आप टेक्नीशियन असिस्टेंट। जो भी कैंडिडेट जिस कैटेगरी के बेसिस पे आते हैं और जिस प्रकार से आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन है उस बेसिस पे आपका एज लिमिट यहाँ प्रोवाइड किया गया है। प्लस यहाँ पे आपका एज रिलैक्सेशन भी आपको यहाँ मिलने वाला है। जो भी कैंडिडेट आप O B C, S C, S T, female candidate के हैं तो आपका यहाँ पे एज रिलैक्सेशन प्रोवाइड किया जाएगा। ये एप्लीकेशन फ़ी लिया जा रहा है जनरल और अदर स्टेट के अप्लाई करते हैं तो आपका five hundred rupees application fee submit करना पड़ेगा और यहाँ अदर कैंडिडेट के लिए आपका टू हंड्रेड आप ऑनलाइन मोड से आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ वैकेंसी डिटेल प्रोवाइड किया गया है। जो भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो उस प्रकार से आपका नंबर ऑफ पोस्ट आपका डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। एम डी एस के लिए आपका इलेवन पोस्ट रिलीज किया गया है और यहाँ जूनियर अकाउंट ऑफिसर के लिए आपका फाइव पोस्ट रिलीज किया गया है। उस प्रकार से आपका टोटल नंबर ऑफ पोस्ट आपका कैटेगरी वाइज आपका डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया है। A I W I A I recruitment eligibility criteria में आप देख सकते हैं अकाउंट ऑफिसर के लिए आप यहाँ डायरेक्टर के लिए अप्लाई करते हैं। आपको सिंपली यहाँ पे सिविल इंजीनियर है तो आप यहाँ पे बैचलर डिग्री है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। असिस्टेंट डायरेक्टर के लिए आपका रिक्रूटमेंट रिलीज किया गया है। असिस्टेंट हाइड्रोलिक और सर्वेयर के लिए आपका यहाँ सिविल इंजीनियर प्लस यहाँ पे थ्री ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए हाइड्रोलिक सर्वेयर से, या आप टेन ईयर आप कहीं भी इंडियन नेवी या कहीं भी आपका है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इंजन ड्राइवर के लिए आपका सिंपली मैट्रिकुलेशन प्लस यहाँ पे आपका यहाँ पे आपका लाइसेंस कंपलसरी होना चाहिए, विथ स्विमिंग आपको आना चाहिए। यहाँ जूनियर अकाउंट ऑफिसर के लिए यहाँ पे रिलीज किया गया। सिंपली एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आपको सिंपली कॉमर्स है कॉमर्स से आप डिग्री प्राप्त कर चुके हैं और थ्री ईयर का एक्सपीरियंस है, या आप यहाँ पे आपका कमर्शियल अकाउंटिंग का आपका स्टेट या अदर प्राइवेट सेक्टर से भी किए हैं तो भी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। कंट्रोल ऑपरेटर के लिए मैट्रिकुलेशन प्लस यहाँ पे टेन ईयर का एक्सपीरियंस आपका रहना चाहिए। स्टोर कीपर के लिए मैट्रिकुलेशन फाइव ईयर का एक्सपीरियंस। फिर यहाँ पे आपका मास्टर टू क्लास में आप देख सकते हैं कि आपका स्विमिंग के लिए आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए। और यहाँ स्टाफ कार ड्राइवर के लिए आपका मैट्रिकुलेशन प्लस यहाँ पे टू ईयर का आपका लाइसेंस और एक्सपीरियंस आपका होना चाहिए। इस प्रकार से जो भी कैंडिडेट में यहाँ पे आपका रहने वाला एमटीएस के लिए आपका सिंपली मैट्रिकुलेशन और असिस्टेंट टेक्निकल असिस्टेंट के लिए यहाँ पे आपका सिविल इंजीनियर मैकेनिकल मैन यहाँ पे रहने वाला है, आर्किटेक्चर भी है, तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे आपका डिप्लोमा कैंडिडेट के लिए आपका यहाँ पे रिलीज किया गया, प्लस यहाँ पे थ्री ईयर का वर्क एक्सपीरियंस आपका होना चाहिए। उसी प्रकार से जो भी कैंडिडेट जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं उस बेसिस पे आपका पे स्केल लेवल टेन मतलब लेवल वन से लेकर आपका लेवल टेन तक आपका पे स्केल रहने वाला है। जो भी कैंडिडेट एमटीएस में अप्लाई करते हैं तो आपका एटीन थाउजेंड से स्टार्टिंग होगा और फिफ्टी सिक्स थाउजेंड आपका यहाँ पे इसके बीच में मिलेगा। और यहाँ पे आपका असिस्टेंट डायरेक्टर के लिए आपका अप्लाई करते हैं तो fifty six thousand one hundred से लेकर one lakh seventy seven thousand five hundred तक आपका पे स्केल प्रोवाइड किया जाएगा। इस प्रकार से जो भी कैंडिडेट जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं लेवल वन, लेवल टू आपका फोर रहने वाला है, लेवल सिक्स और आपका लेवल टेन रहने वाला है पे स्केल उस बेसिस पे आप यहाँ से देख सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस आपका यहाँ पे आपका रहने वाला है, कैटेगरी वाइज आपका डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। यहाँ पे असिस्टेंट डायरेक्टर के लिए इंजीनियर के लिए अप्लाई करते हैं तो फर्स्ट में आपका सीबीटी टेस्ट आपका यहाँ पे कंडक्ट करवाया जाएगा। सीबीटी टेस्ट होने के बाद आपका इंटरव्यू, इंटरव्यू के बाद आपका यहाँ पे यहाँ इंटरव्यू के बाद आपका सिलेक्शन प्रोसेस आपको कंप्लीट कर दिया जाएगा। असिस्टेंट हाइड्रोलिक सर्वेयर के लिए आपका सीबीटी टेस्ट और इंटरव्यू उस प्रकार से आपका यहाँ पे क्वालिफिकेशन आपका देखेगा, उस बेसिस पे आपका सिलेक्शन प्रोसेस आपको कंप्लीट कर दिया जाएगा। इस प्रकार से आपका कैटेगरी वाइज आपका डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। मैं आपको डिस्क्रिप्शन में अप्लाई करने के लिंक, ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। आप सिंपली अच्छे से चेकआउट करके आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। Land waterway authority of India की ओर से आपका न्यू अपडेट प्रोवाइड किया गया है 2024 के लिए। कुछ भी क्वेरी रहता है तो हमारे यूट्यूब चैनल में आप सिंपली चेकआउट करके आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं या टेलीग्राम में आप जाकर आप इस अच्छे से देख सकते हैं। आज के लिए इतना ही, thank you.